Hello everyone, welcome back to online study zone. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bihar SSC third CGL mains के लिए सेट नंबर एट। उम्मीद है कि इससे पहले कि अपने बाकी के सात सेट तक सभी वीडियो को अच्छे तरीके से देख लिया होगा। नहीं देखें तो लास्ट टाइम चल रहा है, रिवीजन जरूर करिए, प्लेलिस्ट बना हुआ है, ठीक है। तो इस वीडियो में भी आपको एम सी क्यू फिफ्टी क्वेश्चन देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छे क्वेश्चन हैं। एंड तक वीडियो के साथ देखिए और रिवीजन करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज के इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन ये है, ऑल सोल्स डे जो एक त्यौहार है किस धर्म का एक त्यौहार है? ऑल सोल्स डे किस धर्म का एक त्यौहार है? तो ध्यान रखिएगा इस प्रश्न का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि ईसाई धर्म का एक प्रमुख त्यौहार है ऑल सोल्स डे। यहाँ पे पढ़ सकते हैं ऑल सोल्स डे ईसाई धर्म का एक प्रमुख त्यौहार है जो मृतकों की याद में मनाया जाता है। यह मुख्य रूप से ईसाइयों के कैथोलिक संप्रदाय के द्वारा आयोजित किया जाता है। चलिए इसके बाद हमारा सेकेंड क्वेश्चन, उन पशुओं को क्या कहा जाता है जो पौधों और पशुओं दोनों को खाते हैं? यानी पौधों को और पशुओं दोनों को भी खाते हैं, उसे हम लोग सर्वाहारी कहेंगे, ठीक है, उसे हम लोग सर्वाहारी कहेंगे, ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि निम्नलिखित में से कौन सी महारत्न दर्जा प्राप्त कंपनी नहीं है? महारत्न दर्जा प्राप्त कंपनी नहीं है। देखिए पहले जो कि दस महारत्न कंपनियां हुआ करती थी, लेकिन दो हज़ार इक्कीस में पावर फाइनेंस जो कि एक नया कंपनी इसमें जुड़ा, अब जाकर के टोटल ग्यारह महारत्न कंपनियां हैं और तेरह नवरत्न कंपनियां हैं। तो ये ध्यान रहिएगा, ग्यारह नौ ग्यारह महारत्न कंपनियों में एम टी एन एल नहीं आता है, एम टी एन एल नवरत्न के अंतर्गत शामिल है। यहाँ पे डी हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर, ठीक है। तो हम यहाँ पे डी को टिक करके आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा कि निम्नलिखित में से किसे आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक माना जाता है? आधुनिक वनस्पति विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? Right answer will be option D, Carl Linnaeus. Carl Linnaeus को आधुनिक वनस्पति विज्ञान के जनक के रूप में हम जानते हैं। सी बिल्कुल सही आंसर। सेलुलोज सेलुलोज भित्ति किसके सेलों में पाई जाती है? सेलुलोज भित्ति किसके सेलों में पाई जाती है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर ऑप्शन डी बनेगा, पौधों की सेलों में, कोशिकाओं में पाई जाती है। निम्नलिखित में से किसे जीवन का भौतिक भौतिक आधार माना जाता है? जीवन का भौतिक आधार निम्नलिखित में से किसको माना जाता है? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, जीवद्रव्य या फिर इंग्लिश में इसको प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। और ये जो प्रोटोप्लाज्म शब्द है ये पुरकिंजे ने दिया था, पुरकिंजे। देखिए अगला प्रश्न ये कि मनुष्यों में प्रसारित म्यूकोर्मिकोसिस जो होता है वो किसके माध्यम से होता है? म्यूकोर्मिसोस म्यूकोर्मिकोसिस म्यूकोर्मिकोसिस होता है, ये किसके कारण होता है? तो ये ब्लड के कारण यानी रक्त के कारण होता है, रक्त के माध्यम से होता है। ऑप्शन यहाँ पे ए हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक दो हज़ार तेईस, ध्यान दीजिएगा दो हज़ार तेईस में प्रथम स्थान पर कौन सा रहा?
अभी हाल ही में आपको बताया गया था, आज मैंने मॉर्निंग में ही मई 2023 का करंट अफेयर्स अपलोड किया, स्पीडी करंट अफेयर्स। तो अगर आपने नहीं देखा है तो उसको देख लीजिएगा। उसमें मैंने आपको बताया था कि नॉर्वे जो कि फर्स्ट रैंक पर है, ठीक है, नॉर्वे फर्स्ट रैंक, और 180 देशों की सूची में भारत जो है वो 161 स्थान पर है, भारत 161 स्थान पर है। अगला प्रश्न कि सतकोसिया जो बाघ अभ्यारण्य है वो किस राज्य में स्थित है? सतकोसिया बाघ अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? जो लोग Telegram से जुड़े हुए हैं उनको मैं बता दूं कि Telegram पर कल मैंने शाम को आपको 9 टॉपिक दिए थे। आप उस 9 टॉपिक को आज शाम तक कंप्लीट करेंगे, क्योंकि शाम को फिर से आपको कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दिए जाएंगे। तो Bihar SSC Cgl Mains के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग अपने टॉपिक को अच्छे तरीके से कवर कर लीजिए, जितना जल्दी हो सके अच्छे तरीके से रिवाइज करना है सिर्फ। अब डीपली याद करने की कोशिश मत करने लगाना, वरना दो ही तीन टॉपिक कंप्लीट कर पाओगे। सिर्फ रिवीजन्स के पर्पज़ से आप लोग उस टॉपिक्स को पढ़ लीजिए, बस यही काम करना है, क्योंकि लास्ट टाइम पे सिर्फ रिवीजन्स करना होता है। तो मेंस के लिए हमारे तरफ से ये जो टॉपिक सीरीज चल रहा है आप उसको फॉलो करिए, ठीक है। तो सतकोसिया बाघ अभ्यारण्य कहाँ पर है? ये पड़ता है उड़ीसा के अंतर्गत। यहाँ पे बी हो जाएगा option B, Satkosia option B Orissa के अंतर्गत। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान में कानून द्वारा स्थापित जो शब्दावली है वो कहाँ से लिया गया? कानून द्वारा स्थापित जो शब्दावली है वो कहाँ से ग्रहण किया गया? इसको ग्रहण किया गया जापान से, ऑप्शन ए होगा जापान से। अगला प्रश्न कि पंचायती राज को लागू करने वाला भारत का प्रथम प्रांत निम्न में से कौन सा था? देखिए पंचायती राज पर जो आर्टिकल है वो मैंने एक अलग वीडियो बनाया हुआ, आर्टिकल 243 से लेकर के 243 के ओ तक, यानी टोटल जो 16 आपके आर्टिकल हैं इन सभी को मैंने अच्छे तरीके से याद भी कराया कि किस आर्टिकल में कौन सी चीज़ें हैं। एक बार वीडियो को देखोगे दोबारा कभी भूलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आप एक बार वीडियो को देख लीजिए अच्छे तरीके से। तो पंचायती राज सबसे पहले जो लागू हुआ था उन्नीस सौ उनसठ में, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में, वो था राजस्थान। राजस्थान यहाँ पे बिल्कुल सही होगा ऑप्शन बी। उसके बाद आंध्र प्रदेश में लागू हुआ। टॉल्स्टॉय की प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है जिसने महात्मा गांधी के विचारों को प्रभावित किया था? टॉल्स्टॉय की पुस्तक, ये प्रश्न हमेशा पूछा जाता है कि बताइए कि ये पुस्तक किसकी है, तो वार एंड पीस जो है वो टॉल्स्टॉय की पुस्तक है। वार एंड पीस यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी को टिक करेंगे, ठीक है। माच जो है वो किस राज्य का लोक नृत्य है? माच, माच किस राज्य का लोक नृत्य है? अब आपको 50 क्वेश्चंस में से कितने टॉपिक निकालने हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। वीडियो को आखिरी तक देखिए और देखिए कि आप इसमें से कितने टॉपिक निकाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे लोक नृत्य हो गया, ऊपर में हमने देखा था बाघ अभ्यारण्य, तो ये सब कुछ टॉपिक आपको ही निकालना है और पढ़ना है। माच किस राज्य का लोक नृत्य है, तो इसका संबंध हो जाएगा मध्य प्रदेश के साथ, और मांडू महोत्सव जो कि मध्य प्रदेश के साथ ही होता है। इंडिया चाइना बाउंड्रीज प्रॉब्लम 1846 से 1947, के लेखक कौन है? इंडिया चाइना बाउंड्री प्रॉब्लम जो है ये पुस्तक है और इसके जो लेखक हैं वो कौन है ये आपको गेस करना है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करिए। चैनल पे पहली बार है सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट करिए। आज के इस वीडियो का लाइक्स का एम हम लोग रखते हैं 301 लाइक, वापस से 301 लाइक, तो आप लोग ज़रूर कर दीजिएगा। इस प्रश्न का सही आंसर है ए जी नूरानी। ए जी नूरानी ये इस पुस्तक के लेखक हैं, ऑप्शन बी। तुंगभद्रा बहुदेशीय परियोजना निम्नलिखित नदियों में से किस नदी की उपनदी के तट पर स्थापित की गई है? यानी तुंगभद्रे, तुंगभद्रा जो है बहुदेशीय परियोजना ये किसकी सहायक नदी है ये कह सकते हैं। तो हम सभी जानते हैं तुंगभद्रा कृष्णा की सहायक नदी है, यहाँ पे बी हो जाएगा। और कृष्णा का उद्गम कहाँ से होता है ये आप लोग थोड़ा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ कृष्णा की अन्य जो सहायक नदियाँ हैं उनके नामों को भी आप नेम मेंशन करेंगे। शरीर की विशालतम धमनी कौन सी है? शरीर की विशालतम धमनी कौन सी है? यानी शरीर में सबसे बड़ी जो धम-, धमनी होती है उससे हम लोग किस नाम से जानते हैं? उसे एरोटा कहा जाता है। एरोटा ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा। ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब के बीच जब प्लासी का युद्ध हुआ, प्लासी का युद्ध 23 जून सत्रह सौ सत्तावन, ये डेट याद रखना है 23 जून सत्रह सौ सत्तावन, क्योंकि अब आपको सिर्फ और सिर्फ ईस्वी से काम चलने वाला नहीं है, पेपर में इंपॉर्टेंट आपका डेट हो जाएगा। तो बंगाल के नवाब और, अ, ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच प्लासी का युद्ध हुआ था, उस वक्त मुगल सम्राट कौन थे, मुगल बादशाह कौन था? तो अगर आपने यहाँ पे ऑप्शन डी को सेलेक्ट किया तो गलत जवाब होगा, क्योंकि डी जो है ये बक्सर के युद्ध के समय थे शाह आलम द्वितीय, लेकिन यहाँ पे सही आंसर होगा आलमगीर द्वितीय। आलमगीर द्वितीय ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर बनेगा। अगला है कि भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण बिजली संयंत्र किस राज्य में स्थित है? मणिकरण बिजली संयंत्र जो है वो किस राज्य में स्थित है, ये गेस करना है। तो मणिकरण का संबंध यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी के साथ, हिमाचल प्रदेश। ठीक है, हिमाचल प्रदेश ऑप्शन बी को टिक करेंगे। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है कि चीन के पहले जो मार्स रोवर का नाम क्या है? चीन के पहले मार्स रोवर का नाम क्या है, जो कि पिछले वर्ष चर्चा में था, और ये मार्स रोवर का नाम हम यहाँ पे जुरोंग कहेंगे, जुरोंग ऑप्शन बी। चीन के पहले मार्स रोवर का नाम Zhurong, option B. Development and freedom, development and freedom के लेखक कौन है? डेवलपमेंट एंड फ्रीडम के जो लेखक हैं कौन होंगे? तो अमर्त्य सेन। ठीक है, अमर्त्य सेन बिल्कुल सही आंसर होगा, और इनको 1998 में भारत रत्न से भी नवाजा गया है, इनको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखिए क्या कह रहा है। अगला सवाल ये है कि लॉर्ड विलियम बेंटिंक भारत के गवर्नर जनरल किस चार्टर एक्ट के द्वारा बनाए गए थे? इनसे पहले, अ, गवर्नर हो, हुआ करते थे, अ, गवर्नर हुआ करते थे, ठीक है, जो कि भारत, अ, बंगाल के गवर्नर होते थे, बंगाल के गवर्नर जनरल हुआ करते थे। लेकिन 1833 के चार्टर एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था, और पहले जो कि भारत के गवर्नर जनरल बने थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक 1833 के चार्टर एक्ट के द्वारा। तो यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राइट। अगला है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन निम्नलिखित में से किसके लिए विख्यात है?
अठारह सौ छियानवे का जो अधिवेशन है वो किसके लिए विख्यात है? तो इसमें सबसे पहले राष्ट्रीय गीत जो वंदे मातरम है इसको गाया गया था, पहली बार राष्ट्रीय गीत को गाया गया था। यहाँ पे हमारा बी बिल्कुल सही आंसर बनेगा। ठीक है, अच्छा अब आपसे एक प्रश्न ये है कि आ, सबसे पहले जो राष्ट्रगान गाया गया था वो किस अधिवेशन में? यहाँ पर अठारह सौ छियानवे में जो सबसे पहले राष्ट्रीय गीत गाया गया तो, तो राष्ट्रीय गान जो सबसे पहले कब गाया गया था ये आपको बताना है, नीचे कमेंट करिए। अगला प्रश्न ये है कि स्वदेश बंधप की स्थापना किसने की थी? स्वदेश बंधप जो है इसकी स्थापना किसने की थी? तो इसके संस्थापक के रूप में हम लोग जानते हैं अश्विनी कुमार दत्ता। अश्विनी कुमार दत्ता यहाँ पे ए हो जाएगा। और इसके बारे में यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि स्वदेश बंधप समिति की जो स्थापना अश्विनी कुमार दत्ता ने की थी, इस संगठन का उद्देश्य था स्वदेश उत्पादों के इस्तेमाल में वृद्धि करना और विदेशी उत्पादों का बहिष्कार करना। ठीक है, तो ये ध्यान में रखेंगे। अगला है निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। तो देखिए दो पॉइंट्स दिया गया, दोनों को पढ़ना है और बताना है कि कौन सा कथन सही है। तो पहला पॉइंट्स कह रहा है कि व्यापारिक गतिविधि एक तृतीयक गतिविधि है, यानी कि जो व्यापारिक गतिविधियां होती है वो तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत आता है, थर्ड सेक्टर के अंतर्गत आता है, जो कि बिल्कुल सही है। और तृतीय गतिविधि को यानी थर्ड सेक्टर में जो चीज़ें हैं उनको हम लोग सेवा क्षेत्र के नाम से भी जानते हैं, तृतीय क्षेत्र को सेवा क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है, तो ये बिल्कुल सही है। तो दोनों के दोनों कथन सही है, इसलिए हम सी को यहाँ पे टिक करेंगे, सी बिल्कुल करेक्ट होगा। पंचायती राज के चुनाव में खड़े होने के लिए एक व्यक्ति को, व्यक्ति की आयु कितनी होनी चाहिए? पंचायती राज का चुनाव लड़ने के लिए एक व्यक्ति की जो न्यूनतम आयु होनी चाहिए वो आपका 21 वर्ष कंप्लीट होना चाहिए, 21 वर्ष कंप्लीट होना चाहिए। और मत देने का 18 वर्ष और लोकसभा के लिए 25 और राज्यसभा के लिए 30, ये सब डेट आपको मतलब कि ये सब जो आयु है वो याद होना चाहिए। ठीक है, चलिए इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और अगला है कि संविधान प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था, यानी उद्देश्य प्रस्ताव को किसने प्रस्तुत किया था। कल की वीडियो में ही हमने बात किया था कि उद्देश्य प्रस्ताव 13 दिसंबर 1946 को जेएलएन ने प्रस्तुत किया था, जेएलएन ने प्रस्तुत किया था। अब आपको ये बताना है कि जेएलएन के द्वारा जो प्रस्तुत किया गया प्रस्तावना यानी उद्देश्य प्रस्ताव वो संविधान सभा के द्वारा कब स्वीकृत की गई थी, ये डेट आपको मेंशन करना है, क्योंकि कल की वीडियो में हम ये डेट बात कर चुके हैं, तो आप लोग नीचे बताएंगे। टिटिकाका झील किस महाद्वीप पर स्थित है? देखिए I know कि आप लोगों में से बहुत लोग होंगे इस तरह के सवाल का आंसर देना ज़्यादा नहीं समझते, क्योंकि आप लोग बहुत ही ज़्यादा, चलो कोई नहीं, ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे, जिनको करना है वो लोग कर देंगे, मुझे अच्छा लगता है। वरना आप लोग ये भी बता सकते हैं कि आप लोग कमेंट, हम लोग कमेंट नहीं कर सकते हैं, आप खुद कर लीजिए, ठीक है, हम आपके लिए वो भी कर देंगे। टिटिकाका झील किस महाद्वीप पर स्थित है? टिटिकाका झील किस महाद्वीप पर स्थित है? तो ध्यान दीजिएगा, इसे हनीमून लेक के नाम से भी जाना जाता है और ये आपका पड़ता है दक्षिणी अमेरिका में। दक्षिणी अमेरिका में पेरू और बोलिविया की सीमा पर स्थित है ये, तो यहाँ पे सही आंसर हमारा दक्षिणी अमेरिका होगा। टिटिकाका झील हनीमून लेक के नाम से फेमस है। अगला है कि हथनीकुंड परियोजना किस नदी पर स्थित है? हथनीकुंड परियोजना जो वो किस नदी पर स्थित है ये बताना।
गंगा की सहायक नदी, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी यमुना, यमुना की यमुना नदी पर ये बनाया गया, तो ध्यान रखेंगे हथनी कुंड परियोजना, ऑप्शन सी। महाड़ सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? One of the most important question कि महाड़ सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया गया था अंबेडकर जी के द्वारा। यहाँ पे सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अंबेडकर जी के द्वारा। यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि महाड़ सत्याग्रह जो कि हम इसके नेतृत्वकर्ता अंबेडकर बीस मार्च उन्नीस सौ सत्ताईस को किया गया था। यह सत्याग्रह महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले में महाड़ स्थान पर दलितों को सार्वजनिक चौदार तालाब से पानी पीने और इस्तेमाल करने के अधिकार दिलाने के लिए किया गया था। एक प्रभावकारी सत्याग्रह था। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया कि यह सत्याग्रह क्यों हुआ था, तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। अगला है कि किस पुस्तक को बंगाली देशभक्ति की बाइबल कहा जाता है? किस पुस्तक को बंगाली देशभक्ति की बाइबल कहा जाता है? तो किसे कहते हैं? आनंद मठ को। आनंद मठ यहाँ पे सही आंसर होगा, आनंद मठ ध्यान रखना है। ठीक है, स्वदेशी जो आंदोलन है, स्वदेशी आंदोलन, इसमें स्वदेशी आंदोलन का चर्चा इसी पुस्तक में मिलता है, आनंद मठ में ही मिलता है। बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। सत्याग्रह के तीन प्रमुख स्वरूप कौन से होते हैं? सत्याग्रह के तीन प्रमुख स्वरूप कौन से? गेस करिए क्या बनेगा राइट आंसर। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, असहयोग, सविनय अवज्ञा और बहिष्कार। ऑप्शन ए को टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, अगला देखिए क्या कह रहा है। नेक्स्ट वन है कि पाउटा साहिब जो गुरुद्वारा है, पाउटा साहिब गुरुद्वारा ये कहाँ स्थित है? पाउटा साहिब गुरुद्वारा ये पड़ता है आपका हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत। ऑप्शन सी हो जाएगा हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत पाउटा साहिब गुरुद्वारा। नेक्स्ट वन है कि वर्ड ऑफ एवन के नाम से किसको जानते हैं? वर्ड ऑफ एवन के नाम से किसको जाना जाता है? वर्ड ऑफ एवन के नाम से हम लोग जानते हैं विलियम शेक्सपियर को, विलियम शेक्सपियर को। और आप सभी को पता है कि कितने फेमस राइटर हैं, इंग्लिश के राइटर हैं। नेहरू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से होगा? तो ट्रॉफी भी याद रख लीजिएगा क्योंकि ट्रॉफी से प्रश्न हमेशा पूछे जाते रहते हैं, इंपॉर्टेंट है। तो ट्रॉफी, नेहरू ट्रॉफी का संबंध हो जाता है हॉकी से। ठीक है, नेहरू ट्रॉफी हॉकी से, जबकि नेहरू कप फुटबॉल के साथ होता है। ध्यान रखना है, दोनों इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन मद्रास का मोजार्ट के रूप में जाना जाता है? मद्रास के मोजार्ट के रूप में हम लोग किसको जानते हैं? मद्रास के मोजार्ट के रूप में हम लोग किसको जानते हैं? तो सही आंसर ऑप्शन सी होगा, A R Rahman. A R Rahman option C will be correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल देखिए। इसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, राग कामेश्वरी की रचना किसने की थी? राग कामेश्वरी की रचना किसके द्वारा की गई है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा राग कामेश्वरी जो कि पंडित रविशंकर, ऑप्शन डी पंडित रविशंकर, राग कामेश्वरी की रचना पंडित रविशंकर। सालसेट द्वीप भारत के किस राज्य में स्थित है? सालसेट द्वीप जो है वो भारत के किस राज्य में स्थित है? जो मुंबई है वो इसी द्वीप पर बसा हुआ है, जिसको हम लोग यहाँ पे कहेंगे महाराष्ट्र। सालसेट द्वीप महाराष्ट्र, ऑप्शन बी होगा। अगला है कि दूध सागर झरना कहाँ स्थित है? दूध सागर झरना कहाँ स्थित है?
झरना, नदी, पर्वत, ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको कवर कर लेना है, एक बार सभी को देख लेना है। दूध सागर झरना पड़ता है गोवा में, गोवा में, ठीक है, गोवा में, और गोवा मांडवी नदी के किनारे स्थित है। सागा दावा, जिसको एक और नाम से जानते हैं ट्रिपल धन्य महोत्सव, ट्रिपल धन्य महोत्सव सागा दावा जो है वो किस राज्य का त्यौहार है? ज़्यादातर आपसे पूछा यही जाता है कि सागा दावा का संबंध किस राज्य से है, तो इसका सही संबंध हो जाएगा सिक्किम के साथ, और ये एक बौद्धों के द्वारा मनाया जाने वाला त्यौहार है सागा दावा, याद रखिएगा। शोर मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? स्थित है शोर मंदिर यानी कि शोर टेम्पल भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा शोर मंदिर तमिलनाडु में, ठीक है, तमिलनाडु में महाबलीपुरम में स्थित है, ऑप्शन बी। पल्लवों के द्वारा ये जो कि निर्मित था। देव समाज की स्थापना किसने की थी? देव समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? देव समाज की स्थापना की गई है यहाँ पे हम कहेंगे शिव नारायण अग्निहोत्री, शिव नारायण अग्निहोत्री, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, क्योंकि देव की बात आ रही है तो शिव यहाँ पे ध्यान रखेगा। किस राष्ट्रीय उद्यान को दो राज्यों के बीच साझा किया जाता है? यहाँ पे दो राज्यों के बीच साझा किया जाता है, तो अगर हम देखें तो पापीकोंडा करेक्ट होगा। पापीकोंडा पहले आंध्र प्रदेश में आता था, लेकिन अब आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों के अंतर्गत आता है, तो यहाँ पे हमारा सी हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर, पापीकोंडा। अगला है कि 2011 के जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत में निम्नलिखित राज्यों की जनसंख्या के आधार पर सही क्रम क्या होगा? जनसंख्या के आधार पर तो सबसे अधिक जनसंख्या हम जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में स्थित है, उसके बाद अगर हम देखें तो महाराष्ट्र आएगा, उसके बाद बिहार, यानी कि एक तीन दो कहाँ पर मिल रहा है, एक तीन दो चार यहाँ पे करेक्ट है, ऑप्शन बी, ठीक है, एक दो तीन, एक तीन दो चार। विसरण एक प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है, जिसके द्वारा विसरण एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा क्या होगा। आई होप कि आप सभी लोगों ने वीडियो को कर दिया होगा लाइक, और चैनल को जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप ही लोगों के लिए यहाँ पे वीडियो बनाई जाती है, तो चैनल भी आप ही लोगों का सपोर्ट करिए, अधिक से अधिक फ्रेंड के साथ शेयर करिए, ग्रुप्स में शेयर करिए। तो देखिए, ऑक्सीजन पूरी प्लाज्मा झिल्ली में जा सकती है, ऑक्सीजन पूरी प्लाज्मा झिल्ली में जा सकती है, इसी को कहा जाता है विसरण, ठीक है, ऑप्शन ए। बीसवीं शताब्दी के पहले दशक के दौरान, पहले दशक के दौरान किस स्थान को भारतीय राष्ट्रवाद का तंत्रिका केंद्र, भारतीय राष्ट्रवाद का तंत्रिका केंद्र माना जाता था? तो हम यहाँ पे कहेंगे राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, बंगाल, ठीक है, बंगाल करेक्ट होगा। संचार नेटवर्कों में अंतर्राष्ट्रीय कनेक्टिविटी की सुविधा प्रदान करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ, अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ की स्थापना कब की गई थी? दूरसंचार दिवस भी मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा। इसकी स्थापना जो हुई थी, आईटीयू की जो स्थापना हुई थी ये सत्रह मई, ठीक है, सत्रह मई अट्ठारह सौ पैंसठ को, सत्रह मई अठारह सौ पैंसठ को हुआ था। तो यहाँ पे डी हो जाएगा सही आंसर। और प्रत्येक वर्ष दूरसंचार दिवस सत्रह मई को ही मनाया जाता है, ये डेट याद रखना है, इसी कारण से मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है कि म्यूरिएटिक अम्ल का वैज्ञानिक नाम क्या है? म्यूरिएटिक अम्ल का वैज्ञानिक नाम क्या है?
तो ध्यान रखना है कि म्यूरिएटिक अम्ल का वैज्ञानिक नाम जो होता है वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल, ठीक है, एच सी एल यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न कि कपास के रेशों को बीजों से अलग करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? कपास के रेशों को बीजों से अलग करने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे ओटाई कहा जाता है। ओटाई ऑप्शन ए, ओटाई के नाम से जानते हैं, ध्यान रखना। ट्रैकिया मानव शरीर के किस अंग का भाग है? ट्रैकिया जो होता है वो मानव शरीर के किस अंग का एक भाग होता है? श्वसन तंत्र, श्वसन तंत्र ऑप्शन बी, ट्रैकिया श्वसन तंत्र। लास्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए ध्यान दीजिएगा। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्लैश एंड बर्न कृषि को क्या कहा जाता है? स्लैश एंड बर्न जो कृषि है, जिसको हम लोग स्थानांतरित कृषि कहते हैं या फिर झूम कृषि के नाम से जाना जाता है, तो इस झूम कृषि को अंडमान निकोबार द्वीप समूह में किस नाम से जाना जाता है, ये पूछा जा रहा है। और कल शाम वाली जो टॉपिक हमने दिया था आपको Telegram पर, उस टॉपिक में मैंने ये मेंशन भी किया हुआ था कि आप इसको पढ़ लेंगे, जो झूम कृषि है, स्थानांतरित कृषि है, उसको आप पढ़ेंगे, ठीक है। तो अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नामों से इसको जाना जाता है। तो बेसिकली हम आपको बता दें कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में इसको दीपा कहते हैं और साथ ही साथ छत्तीसगढ़ में भी इसको दीपा के नाम से भी जाना जाता है। छत्तीसगढ़ के बेसिकली जो बस्तर जिला है वहाँ पर इसको कहते हैं। झूम के नाम से हम इसको जानते हैं उत्तर पूर्वी भागों में, ठीक है, उत्तर पूर्वी भागों में जाना जाता है। एक अलग वीडियो हम लाएंगे जिसमें हम इसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे कि कौन से राज्य में किस नाम से जानते हैं, कौन से देश में किस नाम से जाना जाता है, वो हम किसी और वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। उम्मीद है कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, अच्छा लगा होगा, पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करें। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep.